आज हम इस वीडियो में data bars, color scales और Icon Sets के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे data bars इसको करेंगे। तो इसको करने के लिए पहले क्या करेंगे हम हम ये जितना भी डेटा यहाँ पे दिए गए हैं इसको सिलेक्ट करेंगे। ये सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद Conditional Formatting यहाँ पे जाएंगे और data bars यहाँ पे जाएंगे। डेटा बार पे यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे आगे ऑप्शन ओपन हो जाते हैं, जैसे ग्रेडियंट फिल, ये जितने भी ऑप्शन यहाँ पे आ रहे हैं ग्रेडियंट फिल के हैं। ये देखो, ये फर्स्ट यहाँ पे आएंगे तो ये ब्लू डाटा बार ये आएगा। अगर ये चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये यहाँ पे सेट हो जाएगा ग्रेडियंट फिल में। इसके बाद आगे क्लिक करेंगे ग्रीन डेटा बार ये आ जाएगा। अगर अगले पे क्लिक करेंगे तो ये रेड डेटा बार ये आ जाएगा। इसके नीचे यहाँ पे दिया गया है ऑरेंज डाटा बार ये आ जाएगा। इसके बाद आगे है लाइट ब्लू डेटा बार ये आ जाएगा। सपोज करो हमें ये चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया तो ये यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद अगर हम इसको चेंज करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, इसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद Conditional Formatting, data bars और आगे सॉलिड फिल चाहिए तो ये देखो ये सॉलिड फिल के हैं ये। तो सॉलिड फिल में भी ये अलग अलग यहाँ पे कलर है, जैसे ये ब्लू है, इसके आगे ये ग्रीन है, इसके आगे ये रेड है। तो जो भी यहाँ पे सॉलिड फिल में चाहिए वहाँ पे हम क्लिक करेंगे। ये जैसे यहाँ पे रेड चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया तो ये सॉलिड फिल में रेड यहाँ पे डेटा बार आ जाएगी। इसके बाद ये जो फॉर्मेटिंग हमने की हुई है इसको यहाँ से क्लियर करेंगे। ये सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद Conditional Formatting, इसके बाद क्लियर रूल्स और उसके बाद clear rules from selected cell यहाँ पे क्लिक किया, ये जो फॉर्मेटिंग है यहाँ से क्लियर हो जाएगी। इसके बाद फिर से इसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद Conditional Formatting और इसके बाद डेटा बार के आगे हम यहाँ पे मोर रूल्स इसके बारे में जानेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये डायलॉग बॉक्स यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे हम ये देखेंगे कि ये कलर अगर हम चेंज करना चाहते हैं, जैसे और कोई कलर चाहिए तो यहाँ पे देखो ये सॉलिड फिल यहाँ पे दिया गया है। अगर इसको चेंज करना है तो यहाँ से हम चेंज कर सकते हैं। कोई भी ग्रेडियंट फिल चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे सॉलिड फिल ये चाहिए, यहाँ पे इसका कलर चेंज करना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे हम। ये क्लिक किया, क्लिक करने के बाद ये बहुत से कलर यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ पे जो भी कलर चाहिए उस कलर के ऊपर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे सपोज करो हमें यहाँ पे पर्पल कलर ये चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो प्रीव्यू यहाँ पे शो कर रहा है कि ये पर्पल कलर यहाँ पे आ गया है। ये आने के बाद इसको यहाँ से ओके करेंगे तो ओके करने के बाद ये देखो ये सॉलिड कलर यहाँ पे बन के आ गया। अगर हम इसको चेंज करना चाहते हैं तो इसको फिर से सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे ग्रेडियंट फिल चाहिए तो हम यहाँ पे डेटा बार पे जाएंगे और मोर रूल्स यहाँ पे जाएंगे और इसके बाद ये सॉलिड फिल है। इसके बाद यहाँ पे सेकंड जो ऑप्शन है यहाँ पे ग्रेडियंट फिल यहाँ पे क्लिक किया, ये ग्रेडियंट फिल यहाँ पे आ जाएगा। अब ग्रेडियंट फिल में कौन सा कलर चाहिए, यहाँ पे ये भी हम ये चूज़ कर सकते हैं कि ग्रेडियंट फिल में कौन सा कलर चाहिए। जैसे इसके लिए सपोज करो हमें ये लाइट ब्लू ये कलर चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो इसका प्रीव्यू यहाँ पे शो कर रहा है कि लाइट ब्लू यहाँ पे आ गया। इसके बाद ओके पे क्लिक किया तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो लाइट ब्लू यहाँ पे ग्रेडियंट फिल होके आ गया। इसके बाद फिर से इसको सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद कंडीशनल फॉर्मेटिंग, डेटा बार, इसके बाद मोर रूल्स, आगे हम करेंगे बॉर्डर्स। अगर हम यहाँ पे बॉर्डर लगाना चाहते हैं, यहाँ पे यहाँ पे कोई भी बॉर्डर नहीं लगा है, अगर बॉर्डर लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे सॉलिड बॉर्डर, यहाँ पे क्लिक करेंगे। सॉलिड बॉर्डर में कौन सा कलर चाहिए यहाँ पे हम सेलेक्ट करेंगे कि कौन सा बॉर्डर चाहिए। सपोज करो हमें यहाँ पे ये रेड बॉर्डर ये चाहिए, तो ये यहाँ पे हमने सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो तो ये जो है रेड बॉर्डर लग के यहाँ पे आ जाएगा। तो ये बॉर्डर भी हम यहाँ पे सेट कर सकते हैं। इसके बाद फिर से इसको क्लियर फॉर्मेटिंग की, तो यहाँ पे गए क्लियर रूल्स और फिर clear rules from selected cell. इसके बाद यहाँ पे क्लिक किया, फिर से इसको सेलेक्ट करेंगे, फिर कंडीशनल फॉर्मेटिंग, डेटा बार और इसके बाद मोर रूल्स में आगे हम करेंगे। यहाँ पे अगर हम ये डायरेक्शन चेंज करना चाहते हैं, जैसे डेटा बार की डायरेक्शन चेंज करनी है, यहाँ पे दिया हुआ है लेफ्ट टू राइट और राइट टू लेफ्ट। पहले क्या था लेफ्ट टू राइट, अब क्या करना चाहते हैं हम राइट टू लेफ्ट। तो इसको करने के लिए यहाँ पे हम क्लिक करेंगे राइट टू लेफ्ट, यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये डायरेक्शन जो है इसकी डेटा बार की ये चेंज हो जाएगी। ये देखो ये राइट टू लेफ्ट किया, इसके बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो पहले लेफ्ट टू राइट थी यहाँ पे, अब क्या है ये जो डायरेक्शन है चेंज हो गई है। ये देखो राइट टू लेफ्ट हो गया ये। तो ये डायरेक्शन डेटा बार की हम ये चेंज कर सकते हैं यहाँ से। इसके बाद इसको सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद conditional formatting, data bar, more rules यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद अगर हम यहाँ पे ये जो शो बार ओनली, इसका मतलब ये है कि यहाँ पे हमें ये वैल्यूज़ दिखाई नहीं देंगी, यहाँ पे केवल हमें बार दिखाई देगी। तो इसके लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे शो बार ओनली। यहाँ पे इसको चेक किया, चेक करने के बाद जब हम यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे बार ही आएगी, बाकी जो वैल्यूज़ है वो हमें दिखाई नहीं देंगी। यहाँ पे ओके पे क्लिक किया, ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे केवल हमें डेटा बार यही दिखाई दे रही है, जो वैल्यूज़ है इसके अंदर वो हमें दिखाई नहीं दे रही हैं। इसके बाद फिर से इसको सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद क्लियर फॉर्मेटिंग करेंगे हम ये यहाँ पे क्लियर रूल्स, इसके बाद clear rules from selected cell यहाँ पे क्लिक किया तो ये जितनी भी फॉर्मेटिंग यहाँ पे की थी वो यहाँ से क्लियर हो जाएगी। अब फिर से हम इसको सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग में जाएंगे। इसके बाद कलर स्केल इसको करेंगे। तो इसको करने के लिए जैसे हमने ये फर्स्ट पे क्लिक किया तो जो हाईएस्ट वैल्यू है वो ग्रीन में शो हो रही है और जो मिडल में है वो येलो में और जो लोएस्ट वैल्यू है वो रेड में शो हो रही है। यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो हाईएस्ट जो है वो हमें ग्रीन में यहाँ पे शो हो रही है, ग्रीन में हाईएस्ट वैल्यू शो हो रही है, येलो जो है वो मिडल में है और ये जो रेड वैल्यू है ये लोएस्ट वैल्यू है। इसको सिलेक्ट फिर से किया, सिलेक्ट करने के बाद फिर से कंडीशनल फॉर्मेटिंग पे क्लिक किया, कलर स्केल यहाँ पे गए। इसके बाद ये आगे चेंज करना चाहते हैं, अगर रेड रखना चाहते हैं हाईएस्ट, इसके बाद येलो को मिडल में रखना चाहते हैं और ग्रीन को लोएस्ट रखना चाहते हैं तो सेकंड पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो सेकंड पे क्लिक किया तो ये देखो ये इसमें चेंज हो गया। अगर और चाहिए स्टाइल तो फिर से हम कंडीशनल फॉर्मेटिंग, कलर स्केल, तो यहाँ पे ये देखो जो जिसके ऊपर हम यहाँ पे क्लिक कर रहे हैं वो यहाँ पे बता रहा है। तो जैसे ये है फोर्थ वाला, तो ये क्या है, जो हाईएस्ट वैल्यू है वो रेड में शो हो रही है, जो मिडल में है वो वाइट है और जो लोएस्ट है वो ग्रीन में है। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद हाईएस्ट वैल्यू रेड में शो हो रही है और मिडल में जो वैल्यू है वो किस में शो हो रही है, वाइट में, और जो लोएस्ट वैल्यू है वो ग्रीन में शो हो रही है ये। तो इस तरह से हम यहाँ पे कलर स्केल यहाँ पे सेट कर सकते हैं। इसके बाद फिर से इसको सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद conditional formatting, colour scale, colour scale के बाद ये सारे यहाँ पे ऑप्शन है, जो भी हमें चाहिए उसको हम यहाँ से चूज़ करेंगे। इसके बाद नीचे मोर रूल्स यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद जैसे सपोज करो यहाँ पे हमें टू कलर स्केल ये चाहिए, तो यहाँ पे टू कलर स्केल यहाँ पे दिया गया है। टू कलर स्केल में यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो टू कलर स्केल आ गया। इसमें जो लोएस्ट वैल्यू है ये किस कलर में रखनी है, यहाँ पे कलर दिया हुआ है, ये ये देखो ये कलर दिया हुआ है, यहाँ पे हम कलर चूज़ करेंगे कि जो लोएस्ट वैल्यू है वो किस में आए। तो लोएस्ट के लिए हम यहाँ पे रेड करेंगे, ये देखो रेड यहाँ पे लोएस्ट वैल्यू के लिए, और मैक्सिमम वैल्यू जो है, जो हाईएस्ट वैल्यू है हमारी, यहाँ पे हम कलर सेट करेंगे उसके लिए ग्रीन। ये देखो ग्रीन पे सेट किया, ये दो कलर हमने यहाँ पे सेट किए। इसके बाद ओके पे क्लिक किया, तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो जो हाईएस्ट में है वो यहाँ पे ग्रीन में शो हो रही है और जो लोएस्ट है वो यहाँ पे रेड में शो हो रहा है। तो बाकी मिडल के शो हो रहे हैं ये। तो इस प्रकार हम यहाँ पे टू कलर यहाँ पे सेट कर सकते हैं। इसके बाद इसको फिर से सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद अब क्या है कंडीशनल फॉर्मेटिंग, और उसके बाद कलर स्केल और उसके बाद मोर रूल्स यहाँ पे क्लिक किया। अब टू कलर स्केल के बाद यहाँ पे हम थ्री कलर्स के लिए सेट करेंगे। यहाँ पे थ्री कलर्स के लिए ये लिया, लेने के बाद यहाँ पे अब क्या करेंगे, यहाँ पे जो लोएस्ट वैल्यू है उसके लिए यहाँ पे कलर सेट करेंगे। तो लोएस्ट वैल्यू के लिए हमने यहाँ पे कलर सेट किया रेड, रेड आ गया लोएस्ट के लिए। अब मिडल के लिए कौन सा चाहिए, मिडल के लिए हम यहाँ पे येलो ये रखेंगे मिडल के लिए, और जो हाईएस्ट वैल्यू है उसके लिए हम यहाँ पे ग्रीन ही रखेंगे ये। तो तीन यहाँ पे कलर हमने सेट कर दिए। जो हमारी सबसे लोएस्ट वैल्यू होगी वो किस कलर में आएगी, रेड में। जो बीच वाली होगी मिडल में होगी वो आएगी येलो में, और जो हाईएस्ट वैल्यू होगी वो ग्रीन में शो करेगी। ये तीन कलर यहाँ पे सेट कर दिए। इसके बाद ओके पे क्लिक किया, तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे जो हाईएस्ट वैल्यू है वो ग्रीन कलर में शो हो रही है, और जो हमने येलो सेट किया था कलर वो मिडल का था तो ये मिडल में शो हो रही है, जो मिडल की वैल्यू है वो शो हो रही है। और जो हमने सबसे लोएस्ट वैल्यू लिखी थी वो रेड कलर में, तो ये देखो रेड कलर में जैसे 49 है, यहाँ पे 45 है, तो ये रेड कलर में आ रही है। तो इस तरह हम कलर स्केल में तीन कलर यहाँ पे सेट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे इसको क्लियर करेंगे फॉर्मेटिंग को, इसको सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद clear formatting, clear rules, clear rules from selected cell यहाँ पे क्लिक किया, ये क्लियर हो जाएगी। इसके बाद आगे करेंगे Icon Sets. तो इसको करने के लिए यहाँ पे इसको सेट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे Conditional Formatting यहाँ पे जाएंगे और इसके बाद Icon Sets इसको करेंगे। Icon Sets के आगे यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे बहुत से ऑप्शन है, जैसे यहाँ पे फर्स्ट पे क्लिक किया, थ्री एरोज यहाँ पे आ जाएंगे। तो जो हमारी हाईएस्ट वैल्यू है वो ग्रीन में शो हो रही है, और जो हमारी मिडल की वैल्यू है वो येलो में शो हो रही है, और जो हमारी लोएस्ट वैल्यू है वो रेड में शो हो रही है। ये यहाँ पे फर्स्ट पे क्लिक किया, ये देखो तो जो हमारी हाईएस्ट वैल्यू है वो ग्रीन में शो हो रही है, जो हमारी मिडल की वैल्यू है वो येलो में शो हो रही है। ये देखो ये जो येलो की है तो ये मिडल की वैल्यू है उसको शो कर रहा है ये, और जो लोएस्ट वैल्यू है वो यहाँ पे रेड में शो कर रहा है। ये देखो डाउन एरो यहाँ पे दिया गया है तो ये लोएस्ट वैल्यू यहाँ पे शो कर रहा है। ये देखो 49 है। तो अगर हम एरो से वैल्यूज़ को शो करना चाहते हैं तो इस तरह से हम ये शो कर सकते हैं। अगर और चाहिए, यहाँ पे इसको सेलेक्ट किया, Conditional Formatting, Icon Sets, और इसके बाद आगे जैसे यहाँ पे सेकंड है थ्री ट्रायंगल्स, अगर ट्रायंगल में चाहिए तो जो हाईएस्ट है वो किस में शो करेगा, यहाँ पे सेकंड पे क्लिक किया, सेकंड में क्लिक करने के बाद ये देखो हाईएस्ट वैल्यू है वो ट्रायंगल में शो कर रही है ग्रीन में, और जो हमारी मिडल की वैल्यू है वो किसमें शो कर रही है, येलो में। ये देखो ये जो येलो कलर है ये मिडल वैल्यू शो कर रहा है, और जो लोएस्ट वैल्यू है ये देखो जैसे 59 है, 49 है, 55 है, वो रेड ये ट्रायंगल में शो कर रही है। इसके बाद इसको सेलेक्ट किया, कंडीशनल फॉर्मेटिंग यहाँ पे गए, Icon Sets, और इसके बाद यहाँ पे नीचे शेप्स में आएंगे तो शेप्स में जैसे ये है थ्री ट्रैफिक लाइट्स, ये अगर शो चाहिए तो ये जो ग्रीन में आ रहा है तो ग्रीन में जो है वो हाईएस्ट यहाँ पे वैल्यू है, और जो मिडल वाली वैल्यू है वो येलो में, और जो लोएस्ट है वो हमारी रेड में शो कर रहा है। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया तो जो हाईएस्ट है वो यहाँ पे ग्रीन में शो कर रहा है, जो मिडल की है वो येलो में शो कर रहा है, और जो लोएस्ट वैल्यू है यहाँ पे रेड में शो कर रहा है। अगर और ऑप्शन चाहिए यहाँ पे, यहाँ पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग, Icon Sets, और इसके बाद जैसे इंडिकेटर ये चाहिए तो यहाँ पे ये स्टाइल आ जाएंगे। अगर ये देखो जो हाईएस्ट वैल्यू होगी उसमें ग्रीन कलर होगा, जो मिडल की वैल्यू होगी उसमें येलो कलर होगा, और जो लोवेस्ट वैल्यू होगी उसमें रेड कलर होगा। यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो Icon Sets में ये भी हम यहाँ पे सेट कर सकते हैं। इसके बाद Icon Sets पे जाएंगे। Icon Sets पे जाने के बाद ये इंडिकेटर्स ये हो गया। इसके बाद यहाँ पे नीचे या लास्ट ये रेटिंग का, तो इसमें हम जैसे ये फर्स्ट को लेते हैं तो थ्री स्टार यहाँ पे दिया गया है, तो थ्री स्टार में जो हाईएस्ट वैल्यू होगी पूरा यहाँ पे फिल होगा येलो कलर से, और जो मिडल में होगी वैल्यू वो यहाँ पे हाफ स्टार येलो में होगा, और जो लोएस्ट वैल्यू होगी वो ब्लैंक स्टार होगा यहाँ पे। तो ये देखो यहाँ पे फर्स्ट पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद जो हाईएस्ट वैल्यू है यहाँ पे देखो हाईएस्ट वैल्यू में ये जो येलो कलर है ये पूरा यहाँ पे भरा हुआ है, और जो मिडल का है ये देखो ये जैसे मिडल का है तो ये येलो यहाँ पे आधा स्टार यहाँ पे भरा हुआ है, और जो यहाँ पे ब्लैंक स्टार है ये ये शो कर रहा है कि ये हमारी सबसे लोएस्ट वैल्यू है। ये देखो जैसे 59 है, 49 है, तो ये लोएस्ट वैल्यू है। तो इस वीडियो में हमने कंडीशनल फॉर्मेटिंग में data bars के बारे में, Color Scales के बारे में, Icon Sets के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।